जय हिंद साथियों और आज के हमारे सभी नवीन प्रबुद्ध दर्शकों, Getyoursolution में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज है 29 जनवरी 2019 और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 28 जनवरी 2019 की सभी महत्वपूर्ण घटनाओं के बारे में जो सभी प्रतियोगी परीक्षाओं हेतु महत्वपूर्ण होंगी। हिंदी वर्ड ऑफ द ईयर का दर्जा ऐसे शब्द को दिया जाता है जो पूरे साल काफ़ी ध्यान आकर्षित करता है और लोकाचार, भाव और चिंता को प्रतिबिंबित करता है। नेक्स्ट, जम्मू कश्मीर में चिनाब नदी के बेसिन का मुआयना करने के लिए पाकिस्तान का एक प्रतिनिधिमंडल भारत दौरे पर आया। ये है चिनाब नदी बेसिन, जहां पे झेलम, चिनाब, सतलुज नदियां बहती हैं। सिंधु जल संधि के तहत दोनों देशों के आयुक्तों को सिंधु बेसिन के दोनों ओर के क्षेत्रों का पाँच साल में एक बार निरीक्षण करने का अधिकार है। भारत और पाकिस्तान के बीच 19 सितंबर 1960 में हुए सिंधु जल संधि के तहत यह निरीक्षण किया जाता है। जम्मू कश्मीर की राजधानी है श्रीनगर तथा जम्मू। सर्दियों में इसकी राजधानी होती है जम्मू तथा गर्मियों में श्रीनगर। और पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद। पाकिस्तान की मुद्रा है, अ, पाकिस्तानी रुपया और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वह हैं इमरान खान। नेक्स्ट, माउंट माउंगानुई में खेले गए तीसरे वनडे में भारत ने न्यूजीलैंड को 7 विकेट से हरा दिया है। इसके साथ ही टीम इंडिया न्यूजीलैंड में 10 साल बाद वनडे सीरीज जीती है। इससे पहले भारत ने महेंद्र सिंह धोनी की कप्तानी में 2009 में 5 वनडे की सीरीज जीती थी तथा विराट कोहली न्यूजीलैंड में वनडे सीरीज जीतने वाले दूसरे भारतीय कप्तान बने हैं। इसके पहले धोनी थे। न्यूजीलैंड में ही माउंट माउंगानुई स्थित है तथा न्यूजीलैंड की जो राजधानी है वेलिंगटन तथा मुद्रा है न्यूजीलैंड डॉलर और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं जेसिंडा आर्डर्न हैं। जापान को पीछे छोड़कर भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा इस्पात उत्पादक स्टील देश बन गया है। विश्व इस्पात संघ डब्ल्यू एस ए के अनुसार इस्पात उत्पादन में चीन सबसे पहले स्थान पर है तथा भारत का कच्चे इस्पात का उत्पादन 2018 में 4.9% बढ़कर 10.65 करोड़ टन रहा, जो 2017 में 10.15 करोड़ टन था। जापान की राजधानी है टोक्यो तथा यहाँ की मुद्रा है जापानी येन और यहाँ के जो प्रधानमंत्री हैं वो हैं शिंजो आबे। और चीन की राजधानी है बीजिंग और रमेनबी यहाँ की मुद्रा है और शी जिनपिंग यहाँ के प्रधानमंत्री हैं। नेक्स्ट, मध्य प्रदेश में शहरी युवाओं के लिए रोजगार योजना युवा स्वाभिमान योजना शुरू की गई। आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के युवाओं के लिए यह योजना है। इस योजना के तहत शहरी क्षेत्रों में आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के युवाओं को 100 दिनों का रोजगार प्रदान किया जाएगा। उन्हें कौशल प्रशिक्षण भी दिया जाएगा। मध्य प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं श्री कमलनाथ जी और यहाँ की राज्यपाल हैं श्रीमती आनंदीबेन पटेल जी और मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल। नेक्स्ट, पूनम सिंह दूसरी बार बनी WHO की क्षेत्रीय निदेशक। ये पूनम सिंह है जो कि विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा पूनम सिंह को लगातार दूसरी बार दक्षिण पूर्व एशिया का क्षेत्रीय निदेशक नियुक्त किया गया है। उनका पाँच वर्ष का कार्यकाल एक फरवरी से शुरू होगा। WHO का फुल फॉर्म है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जिसकी स्थापना 7 अप्रैल 1948 में की गई थी। इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। स्विट्जरलैंड की राजधानी है बर्न तथा WHO के जो महानिदेशक हैं वो हैं डॉक्टर टेड्रोस अधनोम है। नेक्स्ट, मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने अंतर्राष्ट्रीय छात्र आकलन कार्यक्रम पीसा 2021 के लिए आज नई दिल्ली में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए। मानव संसाधन विकास जो मंत्री हैं वो हैं श्री प्रकाश जावड़ेकर जी। नेक्स्ट, भारत के हस्तकरघा तथा वस्त्र क्षेत्र को और मजबूती देने के लिए वस्त्र मंत्रालय ने आर्टिजन स्पीक कार्यक्रम का आयोजन मुंबई के निकट यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल एलिफेंटा गुफा में किया गया। भारत के जो वस्त्र मंत्रालय के जो मंत्री हैं वो हैं श्रीमती स्मृति ईरानी जी तथा यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nations Education Scientific and Cultural Organization. इसका मुख्यालय है फ्रांस पेरिस में तथा इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 में एवं इसके महानिदेशक हैं आंड्रे एजोल। नेक्स्ट, परिवहन और राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने राजस्थान में तीन हजार दो सौ सैंतीस करोड़ रुपए की लागत की चार राष्ट्रीय राजमार्ग परियोजनाओं की शुरुआत की है, जिनमें से तीन बीकानेर और एक नागौर जिले में है। तो दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक करिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि यह महत्वपूर्ण जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। और अगर इस चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें ताकि हमारे सभी वीडियो आप सबसे पहले देख सकें। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।